नमस्ते दोस्तों, 7th Sense YouTube channel में मैं Vikas Bopinwar आप सभी ट्रेडर्स लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम टॉपिक 26 के जरिए Inverted Head & Shoulder का रिवर्सल चार्ट पैटर्न को देखेंगे दोस्तों। इसके प्रीवियस टॉपिक 25 में हमने Head & Shoulder reversal chart pattern देखा था और मुझे यकीन है कि आपको वो पूरा जहन हो चुका होगा दोस्तों। तो आज के इस वीडियो में Inverted Head & Shoulder को स्टार्ट कर देते हैं। ये भी एक बहुत ही रिलायबल पैटर्न है। तो यहाँ पे आपको एक उल्टा इंसान दिख रहा होगा, तो इसी में इन्वर्टेड का मतलब ही उल्टा होता है, हेड एंड शोल्डर के उल्टा, ठीक है। हेड एंड शोल्डर में हमने सीधा आदमी निकाला था, यहाँ Inverted Head & Shoulder है तो यहाँ हम उल्टा आदमी निकालेंगे। तो उल्टा सा क्या होगा, ये उल्टा का मतलब इन्वर्टेड हो गया, हेड मतलब हेड आ गया और शोल्डर भी आ गए उसके, तो उल्टे आदमी के हेड एंड शोल्डर, ठीक है। तो ये शोल्डर है, ये शोल्डर है और यहाँ पे उसका हेड है। तो ये चार्ट हमारे कैंडलस्टिक पैटर्न में किस तरीके से बनता है और दिखता है देखिएगा। इसे आपको, अ, पहचानना होगा, ये कैंडलस्टिक पैटर्न में बनेगा ऐसे ऐसे, तो आपको उसे पहचानना होगा इस चार्ट को। और जैसे ही ये चार्ट आपको दिख जाए तो समझ लीजिएगा आपकी तो निकल पड़ी है ना। तो यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले तो डाउन ट्रेंड चल रहा होता है, फिर अचानक से ये यहाँ पे पैटर्न हमारा जो है Inverted Head & Shoulder, यहाँ पे देखो पहला शोल्डर बन चुका है, दूसरा हेड बन चुका है और फिर शोल्डर बन चुका है, और ये उल्टा है इसलिए ये Inverted Head & Shoulder है। जबकि यहाँ पे डाउन ट्रेंड चल रहा था, बहुत भारी, आ, उसके दाम से यहाँ पे गिरने लगे थे, शेयर्स के दाम यहाँ पे गिरने लगे थे, और एकदम से यहाँ पे ये पैटर्न बन जाता है जिसका नाम है Inverted Head & Shoulder। और जब ये पैटर्न बन जाता है दोस्तों, तो यहाँ पे आपने पूरे आत्मविश्वास के साथ पैसे लगा देना है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो जाता है। ये जो डाउन ट्रेंड चल रहा था, यहाँ पे लोग शेयर्स बेचना शुरू कर रहे थे, तो ये अगर पैटर्न बन जाता है Inverted Head & Shoulder, तो यहाँ पे लोग शेयर्स को खरीदना पसंद करते हैं, बहुत तेज़ी से शेयर्स को खरीदा जाता है और इसे अप ट्रेंड में कन्वर्ट किया जाता है, बुलिशनेस में ये मार्केट कन्वर्ट हो जाता है दोस्तों, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे करना क्या है, तो यहाँ पे देखिए ये पहला जो है शोल्डर बन जाता है, लेफ्ट शोल्डर, फिर एक और लो आ जाता है, वो बहुत ही हाईएस्ट लो होता है, डीप जाता है थोड़ा सा, वहाँ पे हेड बन जाता है और फिर और एक शोल्डर बनता है जो कि पहले वाले शोल्डर के समान दिखता है। तो यहाँ पे इसका जो ये टॉप होता है, ये शोल्डर के जो टॉप होता है वो वाला लाइन अगर आप खींचोगे तो इसे नेक लाइन बोला जाता है, ठीक है। तो ये नेक लाइन यहाँ पे बन गया। इस नेक लाइन का ख्याल क्यों रखना है, क्योंकि जब ये डाउन ट्रेंड चल रहा होता है और जैसे ये हेड बन जाता है और फिर यहाँ पे एक शोल्डर बन के, ये शोल्डर यहाँ तक आने तक ये पैटर्न हम कंफर्म नहीं बोल सकते, अब जब यहाँ पे ये अप ट्रेंड जाएगा और इस नेक लाइन को ब्रेक करेगा, यहाँ पे ये ब्रेक हो रहा है, ये जब ब्रेक हो जाएगा ना तब आपने कंफर्म से बोलना है कि ये inverted head and shoulder pattern है और अब यहाँ पे दाम बढ़ने लगेंगे, यहाँ पे दाम बढ़ने लगेंगे। तो आपने यहाँ पे शेयर्स को क्या करना है, खरीदना है। अगर आप यहाँ पे खरीदोगे फिर आगे जाके बेच के आपका प्रॉफिट कमाओगे। तो ये आपका टारगेट क्या होगा, कितना बढ़ेगा ये, कब तक आप आपके शेयर्स को होल्ड करके रखना है, कंफर्म कहाँ तक बढ़ सकता है ये इसके दाम, यहाँ पे आपने जो शेयर्स खरीदी की है उसकी कितने दाम पर आपको जाके बेचना है, ये भी आप इस चार्ट पैटर्न में बता सकते हो। जैसे यहाँ पे देखो, ये जो हेड का लंबाई है नेक लाइन से, नेक लाइन से लेकर के हेड तक का जो डिफरेंस है, ये जो अंतर है, ये कितने यूनिट का है। मान लो ये नेक लाइन हंड्रेड पे बना है, सौ रुपये पे बना है, और ये जो नीचे गिरा, गिर रहा था मार्केट, तो यहाँ पे ये सेवेंटी फाइव, पचहत्तर रुपये पर आके गिरा है। तो यहाँ पे कितना फासला है, सौ और पचहत्तर में पच्चीस का फासला है दोस्तों। तो जी हाँ, यहाँ पर भी आपके नेक लाइन से ऊपर मार्केट कितना जाता है, उतना ही जाता है जितना ये फासला है। हेड का नेक लाइन तक का जो फासला है उतना ही ये मार्केट आगे बढ़ता है। तो अगर आप यहाँ पे आके सौ रुपये में अगर शेयर्स खरीदे, मान लो थोड़ा सा देर भी हो गए, एक सौ पाँच रुपये को भी आप खरीदी करते हो, तो ये भी आगे यहाँ पे कहाँ तक बढ़ेगा, ये पच्चीस का फासला था, ये भी पच्चीस का फासला होगा, यानी ये सौ से लेकर के एक सौ पच्चीस रुपये तक चला जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप सौ, एक सौ पाँच पे खरीदी करते हो तो आपका बीस से पच्चीस रुपये तक का मुनाफा होगा एक शेयर के पीछे। अगर मान लो आपके पास हज़ार शेयर है तो हर एक का पच्चीस रुपये के हिसाब से पच्चीस हज़ार रुपये, और अगर आपको लेट भी हो गया तो बीस रुपये के हिसाब से बीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट बन जाता है। ठीक है, लेकिन ये पैटर्न बन बनना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। ये बन गया तो आपकी निकल पड़ी। ठीक है, तो एक बार इसे और मैं बता दूं आपको ताकि ये आपके जहन में रहे। तो यहाँ पे तीन लो से ये पैटर्न बनता है। ये पहला वाला लो, फिर दूसरा लो बहुत बड़ा होता है, और फिर तीसरा लो। ये पहला और तीसरा लो समान दिखते हैं। तो यहाँ पे आपने लाइन खींच के नेक लाइन बना देना है। नेक लाइन जैसे टूटती है तो आपने बोलना है कि अब मार्केट बढ़ेगा। ये जो नेक लाइन से हेड तक का फासला था उतना ही आगे बढ़ेगा। तो आपने शेयर्स खरीदी करना है, आगे जाके बेच के उसका प्रॉफिट बना लेना है दोस्तों। ठीक है, और उतना ही टारगेट रखना है जितना ये फासला है। ठीक है, और अगर आप रुकोगे तो मार्केट गिर जाएगा, आपका नुकसान हो जाएगा। ये एक रिलायबल पैटर्न है, जैसे ये पैटर्न हमें बताना चाहता है उसी तरीके का हमारा बर्ताव होना चाहिए दोस्तों। अगर पैटर्न के खिलाफ जाओगे तो नुकसान तो होता ही है। ठीक है, एक बार पैटर्न मिल गया तो आपकी लॉटरी लग गई। तो पैटर्न देखना है, ये पैटर्न आप पंद्रह मिनट के लिए भी बनता है तो भी आप उस पर पैसे लगा सकते हो, एक घंटे के लिए भी देख सकते हो, एक वन डे, एक दिन के लिए भी पूरा अगर चार्ट देखोगे तो इस तरीके का अगर पैटर्न दिखता है तब भी ये अपना एक जो इसके प्रिंसिपल है वो फॉलो करता है। एक हफ्ते भर के लिए भी आप ये ग्राफ देख सकते हो। अगर हफ्ते भर में भी ऐसा कुछ बन जाता है या फिर एक साल में ऐसा कुछ बन जाता है तब भी ये काम करता है दोस्तों। ये बहुत ही रिलायबल पैटर्न है। ठीक है, तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पूरा समझ में आ चुका होगा दोस्तों। और नेक्स्ट वीडियो हम लेकर के आएंगे यही रिवर्सिबल चार्ट पैटर्न का, जो होगा डबल टॉप यम पैटर्न, जिसे हम यम पैटर्न कहते हैं, ठीक है। डबल टॉप पैटर्न को देखेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना है दोस्तों। और हाँ, उन ट्रेडर्स लोगों से मेरी दरखास्त है, गुजारिश है, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उसके बाद आने वाले बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करिएगा दोस्तों। इससे क्या होगा कि अगला वीडियो जब भी आएगा तो आपको नोटिफिकेशन आएगा और आपको यूं ही लाभ होता रहेगा दोस्तों। तो फिर मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ में, तब तक के लिए thank you.